नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है लैट्स गरो के जो भी नए एंप्लोई हैं उनके दिमाग के अंदर एक कन्फूजन चल रहा है कि सर वो अपना फस्ट विड्रोल कब लगा सकते हैं याने कि उनके जो वालेट के अंदर जो पैसा है वो कब अपना पैसा विड्रोल कर सकते हैं क्या विड्रोल करने के लिए उनको अपने डारेक्ट के अंदर पांच मेंबर लगाने जरूरी हैं अगर वो अपने पांच मेंबर नहीं लगाते हैं तो क्या वो अपना payment विड्रोल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे तो आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से यही जानकारी आपको बताने वाले तो देखें दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए मापको बता दू आपको अपने डारेक्ट में फस्ट विड्रोल लगाने के लिए डारेक्ट में पांच मेंबर जोइन करना compulsory नहीं है अगर आप चाहें तो आपके डारेक्ट में दो मेंबर लगाकर अगर आप उनकी ID एक्टिवेट करते हो तो 200 रुपय आपको डारेक्ट आपको प्राप्त हो जाएगा और अगर वही दो मेंबर अपने डाउन लाइन के अंदर अपने टीम तयार करते हैं और अगर आपके वालेट के अंदर कमिशन इकठा होते होते पांसो या उससे ज़्यादा रुपया आपका बिल्कुल इकठा हो जाता है तो आप अपना फर्स्ट विड्रॉल लगा सकते हो यानि कि फर्स्ट विड्रॉल के लिए आपका पांस मेंबर कमपलसरी करना कोई भी अनिवारिया नहीं है first withdrawal लगाने के लिए आपके wallet के अंदर 500 रुपया होना बिल्कुल ज़रूरी है आप minimum 500 रुपय का wallet अगर आपके पास है तो ही आप अपना first withdrawal लगा सकते हो अन्यता आप अपना first withdrawal नहीं लगा सकते यानि कि कुल मिलाकर आपको 5 member direct में लगाने की कोई भी need नहीं है अपना first withdrawal लगाने के लिए आपको first withdrawal लगाने के लिए अपने wallet के अंदर 500 रुपय होना अनिवारे है तभी आप अपना first withdrawal लगा सकते हो जियां दोस्तों इस वीडियो के मार्दम से आपका first withdrawal का confusion दूर हो गया होगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक like चरूर कर देना और हाँ दोस्तों अगर आप हमारे channel पे पहली बार आएं तो वीडियो को like, share और channel को subscribe करना मत पूले